क्वेश्चन नंबर तेरह है, प्रतिरोधों का संयोजन यानी समूहन क्या है, यह कितने प्रकार का होता है और किसी एक समतुल्य प्रतिरोध के लिए हमें व्यंजक प्राप्त करना है फॉर्मूला, ठीक है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आप अगर इसे ध्यान में रखते हैं तो आपको पक्का है कि पाँच नंबर मिलने वाला है। तो आप इस क्वेश्चन को पूरी अच्छी तरह से देखिए और इसे प्रैक्टिस कर लीजिए। चलिए आंसर में लिखेंगे, विद्युत परिपथ में दो या दो से अधिक प्रतिरोधों चालकों का एक साथ जोड़ना प्रतिरोधों का संयोजन या समूहन कहलाता है। और संयोजन दो प्रकार से हो सकता है, एक श्रेणी क्रम में और एक पार्श्वबद्ध में, ठीक है। समतुल्य में प्रतिरोध में, यहाँ पर श्रेणी क्रम में अगर हम देखते हैं तो क्या होता है, एक प्रतिरोध, दो प्रतिरोध, एक तीन प्रतिरोध, इसको हम सीधे श्रेणी क्रम में जोड़ दिया जाता है तो इसे हम श्रेणी क्रम में कहेंगे, ठीक है। इसका V equal to V one minus V two होता है। वहीं पार्श्वबद्ध में क्या होगा, इसमें क्या करते हैं कि एक प्रतिरोध, दो प्रतिरोध, तीन प्रतिरोध है, इनको क्या करते हैं कि इसके पार्श्व के रूप में रोक हम जोड़ते हैं, ठीक है। एक लाइन इधर से आया और इधर से निकल रहा है, लेकिन हम इसको क्या करते हैं, एक इधर यहाँ से कट करके एक प्रतिरोध को यहीं जोड़ देते हैं, दूसरे प्रतिरोध को यहाँ से लाइन जोड़ करके तीसरे को यहाँ जोड़ कर तीनों प्रतिरोध से जो लाइन हमें निकलता है वो तीनों जा करके यहाँ मिल जाता है, वो आगे निकल जाता है। तो ये हो गया पार्श्वबद्ध में, ठीक है। अभी इसका जो व्यंजक प्राप्त होगा वो कैसे प्राप्त होगा वो देखते हैं। अगर हम श्रेणी क्रम के बात करें तो इस इस चीज़ का बात करें, इस श्रेणी क्रम के, तो यहाँ पर मिटा हुआ है श्रेणी क्रम में, तो श्रेणी क्रम में बात करें तो क्या होता है, प्रतिरोध, टोटल प्रतिरोध होता है, जो टोटल प्रतिरोध को हम जोड़ देते हैं इसी तरह से अनंत तक होगा, तो सारे को हम सीधे सीधे रूप में हम जोड़ देते हैं, तो ये श्रेणी क्रम का प्रतिरोध होता है। वहीं पार्श्वबद्ध में अगर हम श्रेणी क्रम को करते हैं तो इसका formula one by R equal to हो जाएगा one by R one plus one by R two plus one by R three, उसी प्लस करते करते अनंत तक जितना प्रतिरोध रहेगा उसी तरह से हम जोड़ देते हैं, ये पार्श्वबद्ध में होगा। तो हमारा प्रतिरोध जो है वो श्रेणी क्रम में अधिक निकलेगा और पार्श्वबद्ध में प्रतिरोध हमारा कम आएगा। तो इस तरह से हम कहते हैं कि घर में हम पार्श्वबद्ध की तरह से हम जोड़ते हैं तो इसलिए हमारा प्रतिरोध जो है वो कम आएगा, ताकि हमारा विद्युत का खपत जो है वो कम हो। अच्छा, इसमें हम इसका अगर हम आ, व्यंजक की बात करें तो श्रेणी क्रम के लिए संतुलित प्रतिरोध का व्यंजक कैसा होगा, तो श्रेणी क्रम में प्रतिरोध के मान के अनुसार विभवांतर का वितरण V equal to V one V two V three dash dash होता है, जबकि धारा I का मान जो है समान रूप से प्रवाहित होता है। यदि समतुल्य प्रतिरोध इक्वल टू आर हो और विभवांतर भी हो तो R one R two R three में वितरित विभवांतर इक्वल टू होगा वी वन वी टू और V three dash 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 इसी तरह से होगा, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, टोटल भी जो है विभवांतर जो होगा वो V one plus V two plus V three के समतुल्य होगा, या आई आर को हम लिख सकते हैं, वी को आई आर लिखेंगे, वहीं R I R one plus I R two plus I R three dash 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 इसी तरह से जितने प्रतिरोध रहेंगे। क्योंकि ओम के लॉ के इक्वल टू होता है I equal to V by R, अब वी के जगह पर हम आई आर लिख सकते हैं, तो यहाँ I R equal to I हो जाएगा। इस तरह से हम R one plus R two plus R three को हम लिखेंगे, प्लस में आर लिखेंगे, ठीक है, डैश डैश तक हम लिख सकते हैं। इसलिए R equal to R one plus R two plus R three हो जाएगा। यही व्यंजक प्राप्त होता है सम, आ, कौन सा श्रेणी क्रम में।